हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आज हम जा रहे हैं Grocery Shopping करने के लिए। सो, ये हम हैं, ये हमारा लिस्ट है एंड कार हमें लेके जा रही है टुवर्ड्स मॉल और हम पहुंच भी गए। तो चलो चलते हैं अंदर। एंड सबसे पहले हम आए हैं डी मार्ट। वैसे आपको तो पता ही है कि मम्मा ग्रोसरी की लिस्ट प्रिपेयर करते हैं कैटेगरी वाइज, ताकि हम शॉपिंग कर सके सेक्शन वाइज। तो सबसे पहले हम पहुंच गए पल्सेस एंड फ्लोर्स वाले सेक्शन में एंड एक एक करके जो जो पल्सेस लेने थे वो ट्रॉली में रखने स्टार्ट कर दिए। अरे हाँ, उससे पहले पर्स एंड बैग लॉक करवाना तो कंपलसरी है। सो ब्राउन राजमा, चिकपी, मूंग, शुगर वगैरह ट्रॉली में रखते रखते हम पहुंच गए दूसरे सेक्शन। तो वहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल मम्मा रुक गए सूजी वाले सेक्शन में एंड फिर कुछ थे स्पाइसेस। एंड यहाँ पे ऊपर लिखी होती है हर एक जगह प्राइजेस। वैसे आप मुझे कमेंट में बताइए, आपके मॉम शॉपिंग लिस्ट जो होता है वो कैटेगरी वाइज बनाते हैं या फिर उसको मॉल में जाके जो जो थिंग्स आती जाए वो लेते जाते हैं। एक्चुअली वैसे वाले लिस्ट में भी सब कुछ आ तो जाता है, लेकिन उसमें क्या होता है थोड़ा सा ज़्यादा टाइम जाता है कंपेयर टू सेक्शन वाइज जो हम लिस्ट प्रिपेयर करते हैं वो। और बातें करते करते हम पहुंच गए चॉकलेट वाले सेक्शन में और यहाँ से हमें लेनी थी डेयरी मिल्क मिनीज। ये लो, पर्स का सेक्शन आया नहीं कि मम्मा यहाँ पर रुक गए नहीं। फाइनली ये सारे थिंग्स लेके हमने करवा लिया बिलिंग और सोचा जाता है दूसरे मॉल, क्योंकि कुछ पर्टिकुलर थिंग्स ऐसी है जो उस वाले मॉल में ही मिलेगी एंड सोचा बाकी का जो लिस्ट है वो भी वहीं कंप्लीट कर लेंगे। एंड ये हम आ गए अमूल ग्रीन्स में। एक्चुअली यहाँ पर ना जो पूरा ग्रोसरी मॉल है वो ऊपर वाले फ्लोर में है। तो चलो चलते हैं मॉल में। एंड ये शेडो तो हमारी हाइट से भी लंबी है। तो पूरा मॉल तो ऊपर है ग्रोसरी के लिए, लेकिन नीचे ना फूड कोर्ट है और साथ में कुछ आइसक्रीम्स वगैरह भी है। तो आप गेस कीजिए कि हम स्टेयर्स से जाएंगे या लिफ्ट से। एक्चुअली लिफ्ट से जाएंगे क्योंकि स्टेयर्स यहाँ पर है ही नहीं। और साथ में हमने टू टू थ्री बैग्स भी ले लिए एक बैग के अंदर, क्योंकि अगर फिर वहाँ पे बैग ना हो तो फिर से कार में लेने के लिए ना आना पड़े। And we have reach here. तो हम पहले वाले ग्रोसरी मॉल में गए थे, वहाँ पर जिस टाइप की ट्रॉली होती है वैसी यहाँ पर होती थी, लेकिन अब ये वाली है। I think अगर आप पुराने सब्सक्राइबर I mean अमेजियन हैं तो आपको पता ही होगा, है ना। और अब यहाँ से हमने शॉपिंग स्टार्ट कर दी। एंड यहाँ पर मोस्टली हर एक प्रोडक्ट में सारी साइजेस अवेलेबल रहती है। फॉर एन एग्जाम्पल, हमें अगर कोकोनट ऑयल चाहिए तो यहाँ पर छोटी बॉटल से लेकर बड़ी बॉटल तक सारी बॉटल्स की साइजेस अवेलेबल होती है। तो हमें जो साइज़ की चाहिए उस अकॉर्डिंग हम ले सकते हैं। फिलहाल तो हमें लेना है ग्राउंडनट ऑयल, तो वो लेके चल पड़े नेक्स्ट सेक्शन की तरफ। और ये है मेरा और आपका फेवरेट सेक्शन जो है नूडल्स का। And if I am not wrong, यहाँ पर जो अमूल नूडल्स है वो न्यूली लॉन्च्ड है, राइट? एक्चुअली जब भी मम्मा Grocery Shopping करने के लिए जाते हैं मैं भी साथ में जाती हूँ, तो क्या क्या न्यू आया है एंड क्या क्या पहले था जो अब नहीं है वो सब मुझे भी पता होता है। एंड ये पास्ता तो लग रहा है एकदम बो शेप वाला है ना। अब आ गए हम राइस वाला सेक्शन में। यहाँ पर दो डिफरेंट टाइप के बासमती राइस हैं। तो इस बार हमने सोचा सुपर बासमती राइस लेते हैं क्योंकि उनकी साइज़ थोड़ी ज़्यादा ही ज़्यादा है, मतलब ज़्यादा ही बड़ी है। So we thought let's give it a try and देखते हैं ये कैसे बनता है। फिर यहाँ से एक दो पल्सेस ऐड किए ट्रॉली में एंड ये मैं आपको दिखा रही हूँ डिफरेंट डिफरेंट पॉपकॉर्न्स। वैसे आपको इनमें से द बेस्ट पॉपकॉर्न टाइप कौन सा लगता है? एंड चलते चलते हम रुक गए ये कोकोनट ऑयल वाले सेक्शन में। वैसे मैंने आपको कहा था ना बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट साइजेस हैं, तो मम्मा यही सोच रहे थे कि कौन सी वाली साइज़ ले।
वैसे एक बॉटल ऑलरेडी पड़ी हुई है, so that was an extra one.
अरे ये जेम्स का बॉल ट्रॉली में जाके अपने आप वापस क्यों आ गया?
एंड हमने सोचा इस बार एलोवेरा ऑयल भी लेते हैं, सो वो भी हमने ले लिया। एंड ये सारे जायंट पैकिंग्स में है मिनी मिनी चॉकलेट्स बहुत सारी, तो मैं वही देख रही थी। एंड ये है शैम्पू, क्रीम, परफ्यूम वगैरह वगैरह का section. And first of all तो ऑफ कोर्स मॉइस्चराइजर, क्योंकि विंटर सीजन है तो सबसे पहले हमने ले लिया थोड़ा थिक वाला मॉइस्चराइजर। फिर मम्मा ने लिया ये कंटेनर के साथ जो हैंड वॉश आता है वो, बट फिर मम्मा को डेटॉल का ये वाला हैंड वॉश पैक दिख गया तो मम्मा ने सोचा ये लेता है, क्योंकि कंटेनर तो हमारे पास ऑलरेडी है तो उसमें रिफिल करने के लिए ये काम आएगा। एंड ये सैनिटाइजर लिक्विड एंड वाइप्स भी ले लिए। अब आ गए और एक स्वीट स्वीट सेक्शन में, एंड वो है डिफरेंट डिफरेंट बिस्किट्स वाला सेक्शन। वैसे आपको कौन सा बिस्किट सबसे ज़्यादा पसंद है? वैसे I know कि सिलेक्शन करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा, लेकिन फिर भी बहुत सारे बिस्किट्स में से आपको सबसे ज़्यादा कौन सा पसंद है? मुझे ओरियो डिप्ड बहुत पसंद है। फिर टिश्यू पेपर्स लेके हम पहुंच गए डेयरी प्रोडक्ट्स वाला सेक्शन में। एंड यहाँ पर तो इतने डिफरेंट टाइप्स के चीज़ एंड चीज़ स्प्रेड्स है ना कि मुझे लगता है हमने अभी तक सारे तो ट्राई नहीं किए हैं, उनमें से कुछ कुछ बाकी है ट्राई करने। एंड बटर हमने इस बार सोचा बहुत सारे स्मॉल स्मॉल पैकिंग्स आता है ना, वो वाला एक पूरा पैक ले लेता है। एंड ये है अमूल मिल्क जो थ्री बॉटल्स ली। एंड फिर मैं सोच रही थी कि ये चोको चिप्स लेनी है या नहीं लेनी है, बट मम्मा ने कहा वो ऑलरेडी पड़ी है तो फिर नहीं ली। एंड ये चॉकलेटी मिल्क शेक कभी नहीं लिया तो इस बार ट्राई की। एंड do you know यहाँ पर अमूल का कोकोनट वाटर भी अवेलेबल है एंड हल्दी दूध भी अवेलेबल है।
ओह, ये तो मुझे पता ही नहीं था। वैसे आपको पता था क्या?
फिर वॉशिंग मशीन लिक्विड लेके हम पहुंच गए चॉकलेट्स वाले सेक्शन में। एंड यहाँ पे तो इतने बड़े बड़े फैमिली पैक्स हैं ना चॉकलेट्स के। वैसे आपने इनमें से कौन सी ट्राई की है? हमने तो कैडबरी के कुछ कुछ ट्राई किए हैं ऑलरेडी। फिलहाल तो वो बड़ा वाला फैमिली पैक नहीं लेना है, लेकिन कुछ चिप्स ज़रूर लेनी है। एंड I think ये ग्रीन वाली कभी ट्राई नहीं की तो वो वाली भी ले लेते हैं। And as you all know कि मैं एवरीडे मॉर्निंग में बोर्नविटा वाला मिल्क पीती हूँ, so Bournvita is also necessary. And बाकी सबके लिए चाय। एंड do you know ये नए नए ही आए हैं अभी। संकल्प के है डिफरेंट डिफरेंट मसाले, जैसे कि इडली मिक्स मसाला, डोसा मसाला, उत्तपम मसाला एंड साथ में पाव भाजी मसाला भी एंड और भी बहुत सारे मसाले। फिलहाल तो हमारे पास वैसे मसाले थे तो हमने लिए नहीं। एंड अब फाइनली जो जो थिंग्स आ गई है उस पर मम्मा टिक मार्क लगाते जा रहे हैं एंड फिर देखते जा रहे हैं हम कि कौन सी कौन सी थिंग्स बाकी है। एंड इस बार ये दोनों पैकिंग्स लिए एंड साथ में कुछ कॉर्नफ्लेक्स। वैसे कभी कभी फॉर अ चेंज ये सब भी ब्रेकफास्ट में मज़ा आता है, है ना। एंड यहाँ पे है बहुत सारे मिल्क चॉकलेट, तो उनमें से मैंने दो ले ली। एंड वैसे तो प्लान था कि मम्मा बनाएंगे होममेड पनीर, लेकिन सोचा टू टू थ्री डेज बाद बनाएंगे, तो अभी ले लेते हैं ये वाला पनीर। और अगर ये वाले ट्रॉली लेके चलना हो तो ऐसे भी चल सकता है, जस्ट जोकिंग। एंड अभी मम्मा फिर से टिक मार्क कर रहे हैं जो जो थिंग्स आती गई उसमें, एंड राउंड लगा रहे हैं जो जो थिंग्स अभी बाकी है उसमें। Finally it's billing time. Actually मुझे और मम्मा को तो पता भी नहीं चलता बातें करते करते कि ओ Grocery Shopping पूरी हो गई है। एंड इस बार भी हमने बैग्स ले ली थी, लेकिन इस बार यहाँ पे भी बैग्स थी। कभी कभी बैग्स फिनिश हो जाती है तो नहीं भी होती है, है ना।
एंड सारे मॉल्स में बैग की तो प्राइस अलग से लगती है तो हमने सोचा बैग लेके जाएंगे तो वो भी फ़ायदा हो जाएगा, है ना। वैसे भी ऐसी two two three extra bags तो होती है कार में, क्योंकि हर मंथ जब हम Grocery Shopping करने जाएंगे तो हर मंथ वहाँ से चार्जेबल बैग्स लेंगे। उससे अच्छा है कि हम हमारे पास अगर बैग्स हो तो वो ही लेके जाए, है ना। सो ट्रॉली को एक जगह साइड में रख दी एंड फिर हमने पूरी डिक्की भर दी।
चलो चलो अब राइमिंग अपार्ट, जल्दी जल्दी से चलते हैं, हमें बहुत भूख लगी है, है ना।
वैसे जहाँ पर हम रुके वहाँ पर मिल गए हमारे एक अमेजियन।
क्या नेम है आपका?
तो एक्चुअली हमें लगी थी थोड़ी सी भूख, इसलिए हमने यहाँ से ले लिए वड़ा पाव।
मुझे तो इन दोनों चटनी में से टोमेटो चटनी बहुत पसंद है।
फिर हम एक जगह खाने रुके एंड then 15-20 मिनट्स के बाद बैक टू शॉपिंग। वैसे लगता है कि Grocery Shopping करने जाना है तो एकदम इजी ही रहेगा, लेकिन Grocery Shopping क्लोथ शॉपिंग जितना इजी भी नहीं है, क्योंकि सबसे पहले तो ग्रोसरी लिस्ट बनाओ, देन कौन सी चीज़ कम प्राइस में कहाँ पे मिल रही है एंड वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी में, वो ढूंढो एंड इतने से ही काम नहीं हो जाता है। उसके बाद वो सारी थिंग्स को ऑर्गेनाइज भी करना पड़ता है। एंड जो वेजिटेबल शॉपिंग होती है उसमें भी कौन से दिन कौन सी सब्जी बनेगी उसका ऑलमोस्ट रफली प्लान तो बना ही लेना होता है हमारे मॉम्स को, because balance diet is also very important, right. By the way हम आ गए हैं क्राफ्ट बाजार। यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट एक ये काम है कि बेल्ट के होल कराने हैं। एंड यहाँ पर ना एक बेल्ट की शॉप से हमने बहुत सारे डिफरेंट बेल्ट्स भी लिए थे, तो सोचा आप वहीं से ही होल्स करवा लेते हैं। एंड जब तक वो बेल्ट्स की शॉप आए, मम्मा यहाँ पर different different purses and wallets की विंडो शॉपिंग कर रहे थे। वैसे क्या आपकी मॉम को भी पर्स एंड वॉलेट्स की विंडो शॉपिंग करना बहुत पसंद है? फिर विंडो शॉपिंग करते करते ये आ गई हमारी बेल्ट्स की शॉप। एंड ये सारे बेल्ट्स में करवाने हैं होल्स, क्योंकि जब तक होल्स नहीं होंगे यूज़ नहीं कर पाएंगे। और फाइनली होल्स हो गए हैं। तो चलिए अब पूरा मार्केट घूम के चलते हैं घर। काफ़ी सारे न्यू न्यू थिंग्स आई थी इस मार्केट में, सो वो सब एक्सप्लोर की एंड पहुंच गए कार में। फिर बातें करते करते पहुंच गए घर। एंड आपको तो पता ही है घर पे आके सबसे पहले क्या किया होगा। यस, हैंड वॉश करके ये सारी ग्रोसरी की थिंग्स क्रॉस चेक कर ली। तो उसके लिए सबसे पहले ये सारे थिंग्स बाहर निकाली बैग में से एंड फिर मम्मा बिल में से एक एक करके क्रॉस चेक करते जा रहे थे। It's a bit time consuming, लेकिन वैसे अच्छा रहता है। एंड जब तक मम्मा क्रॉस चेकिंग कर रहे थे, मैं side by side different different things grocery की बाहर निकालती जा रही थी। तो सारे थिंग्स आ गई है। सबसे पहले फ्रिज की सारे थिंग्स फ्रिज में ही रख देते हैं, जैसे कि चीज़, पनीर, चॉकलेट्स वगैरह वगैरह। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल मम्मा ने एक पनीर का बाइट मुझे दिया। वैसे काफ़ी यमी था पनीर। एक्चुअली उसका कुछ टेस्ट तो नहीं होता है, लेकिन फिर भी एकदम यमी था। सो, ये सारे थिंग्स है हमने जो आज ली है। वैसे if you want then you can tell me कि आप कौन से कौन से Grocery Malls में जाते हो for Grocery Shopping. And now it's time to again organize all this belts. वैसे ये जो ब्लू वाला ऑर्गेनाइजर है ना, स्पेशली फॉर बेल्ट्स जो हमने लिया है, वो काफ़ी मस्त रहता है ऑर्गेनाइज करने में। एंड अगर हम सारे बेल्ट्स रोल रोल करके ऑर्गेनाइज करते हैं ना, तो मैसी मैसी हो जाते हैं, उससे ये काफ़ी कंफर्टेबल रहता है। एंड हो गए हैं ये सब बेल्ट्स ऑर्गेनाइज। वैसे आपको आज का वीडियो कैसा लगा एंड ग्रॉसरी कैसी लगी वो कमेंट्स में बताना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। बाय।